अस्सलाम वालेकुम welcome back to the new video. तो आज मैं गिना रही हूँ आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार वीडियो के साथ। आज मैं जो रेसिपी बनाने जा रही हूँ वो बहुत ही फ़ेमस और बहुत ही यूनिक रेसिपी है हमारी, जो मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, अच्छी तरीके से समझ लेंगे तो आपके ये जो रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार बनकर रेडी होगी। आज मैं जो बना रही हूँ उसका नाम है PRAWN RICE, यानी कि झींगे के चावल, जो भी हरे मसाले में। तो चलिए देखते कैसे बनते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक किलो झींगे ले लिए जिनको अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है। पच्चीस से तीस हरी मिर्चें ले ली है और चार टमाटर ले लिए हैं जिनको मैंने बारीक बारीक सा कट कर लेंगे। और चार आलू हैं जिनको मैंने कट कर लिया है। अगर आप आलू डालना चाहें तो डालें, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। दो लहसुन के फूल हैं पूरे जिनको मैंने अच्छी तरीके से क्लीन करके अलग कर लिया है। चार सोया की गट्ठी है, पाँच धनिया की गट्ठी, डेढ़ टेबल स्पून हल्दी है, हाफ टेबल स्पून सूखी मेथी है। Salt according to your taste use कीजिएगा और और जो राई है वो वन टेबल स्पून है। अब मैंने एक पॉट ले लिया है जिसमें मैं हाफ कप ऑयल ऐड करूँगी। हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करूँगी, यानी कि टू टेबल स्पून ज़्यादा। और फिर ऑयल जैसे ही गर्म हो हम इसमें राई ऐड करेंगे और सूखी मेथी ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से भुनेंगे। जब तक इसकी खुशबू नहीं निकल आती तब तक हम इसको भुन लेंगे। ये देखें इस तरीके से। और जो हरी मिर्ची और लहसुन था उनका मैंने पेस्ट बना लिया है। उनका पेस्ट बनाकर हम अब इस पॉइंट पर ऐड करेंगे, इसको भी अच्छी तरीके से भुन लेंगे। ये देखें इस तरीके से। और अब हम इसमें अपने जो प्रॉन्स हैं यानी कि झींगे वो ऐड कर देंगे और हल्दी ऐड करेंगे साथ में वन एंड हाफ टेबल स्पून और इसको जो है वो अच्छी तरीके से भुन लेंगे। ये देखें इस तरीके से। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक नमक आप अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। और इसको भी अगेन अच्छे तरीके से भुन लेना है। इसके बाद यहाँ देखिए मसाला अच्छी तरीके से पक चुका है। और अब इस पॉइंट पर हम अपने आलू ऐड कर देंगे। आलू आप चाहें तो ज़्यादा ऐड करें और चाहें तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसको अब दस मिनट के लिए हम गलने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ देखिए हमने आधा ग्लास पानी डाल के दस मिनट के आलू गलने के लिए छोड़ दिए थे, वो गल चुके हैं। अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे, साथ ही साथ चावलों का पानी ऐड करेंगे तीन ग्लास, क्योंकि हमारे चावल जो है वो सवा किलो है। अब इस पॉइंट पर हम इसमें अपने सोया और धनिया भी ऐड कर देंगे जिनको मैंने अच्छी तरीके से कट कर लिया था। और यहाँ देखिए हमारे जो चावलों का पानी है वो अच्छी तरीके से उबल चुका है। अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे। अगेन मैं बता रही हूँ ये हमारे सवा किलो चावल हैं जिनको मैंने अच्छी तरीके से धो कर भिगो दिया था। ये बहुत ही अच्छे तरीके से हम चावलों को ऐड करेंगे, एक एक चावल ऐड करेंगे, कोई भी चावल हम छोड़ेंगे नहीं। ये देखिए इस तरीके से।
और अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके इसके पानी सूखने तक का वेट करेंगे। और यहाँ देखिए हमारे जो चावलों का पानी है वो ऑलमोस्ट सूख चुका है, यानी कि चावल ऊपर आ चुके हैं। अब हम इसके 10 मिनट के लिए इसको अच्छी तरीके से और छोड़ देंगे। इसके बाद हम इसको दम पर रख देंगे। दम पहले पाँच मिनट के लिए तेज़ आंच पर रखते हैं और उसके बाद हम इसकी फ्लेम जो है वो लो कर देते हैं, यानी कि मीडियम पर रख देते हैं। ये देखिए अब हम इसको दम पर रख देंगे। और यहाँ देखिए हमारे जो झींगे के चावल हैं हरे मसाले में वो रेडी हो चुके हैं। देखा कितनी इजीली हमारे जो PRWNS RICE है वो रेडी हो गए। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।